Hello friends, welcome in Uppal Mathematics. आज हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं जो अक्सर एग्जाम में आ जाते हैं और आ भी रहे हैं, ठीक है। आज हम वो क्वेश्चन कराएंगे जो हर बार यानी एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। अब उनकी प्रैक्टिस कराएंगे और आपने इन सब की क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेनी है, ठीक है। तो हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है integration ऑफ सीकेंट क्यूब, ये भी एग्जाम में आए हुए है ऑलरेडी। तो कैसे करेंगे देखो, सबसे पहले जो सीकेंट क्यूब है इसे हम क्या लिख देंगे, सीकेंट स्क्वायर एक्स और सीकेंट एक्स। अब दोनों ट्रिग्नोमेट्री वाले फंक्शन है, लेकिन हमें क्या पढ़ाया गया, आइलेटिक रूल, पहले इनवर्स फंक्शन को फर्स्ट फंक्शन, ठीक है, फिर लॉगरिथम को, फिर एल्जेब्रिक को, फिर ट्रिग्नोमेट्री को, फिर एक्सपोनेंशियल को। ये तो दोनों ही ट्रिग्नोमेट्री है। तो इसमें क्या करना होता है, जिसकी integration इजी हो उसे सेकंड फंक्शन मान लेते हैं और जिसका डेरिवेटिव इजी हो उसे फर्स्ट फंक्शन मान लेते हैं, ठीक है। अब सीकेंट स्क्वायर की integration tan x है, इजी है, तो इसे हम सेकंड फंक्शन मान लेंगे, इसे फर्स्ट फंक्शन मान लेंगे। अब हम इसमें बाय पार्ट अप्लाई करेंगे, तो first as it is integration of secant square x negative differentiation of secant x into integration of secant square x और होल की integration, ठीक है। अब आगे हम क्या करेंगे, सीकेंट एक्स सीकेंट स्क्वायर की integration tan x, secant का derivative secant x into tan x और सीकेंट स्क्वायर की integration tan x, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास secant x tan x secant x, अब tan को tan के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा, tan square x। तो ये आ गया हमारे पास सीकेंट एक्स tan x। अब tan square को हम क्या लिख देंगे, secant square x minus one, ठीक है, क्योंकि हमने आइडेंटिटी पढ़ी है वन प्लस tan square किसके इक्वल होता है, सीकेंट स्क्वायर के, ठीक है। अब tan square की वैल्यू क्या होगी, secant square x minus one. अब नेक्स्ट हम करेंगे सीकेंट एक्स tan x। अब सीकेंट को सीकेंट स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या आ जाएगा, सीकेंट क्यूब एक्स। अब सीकेंट को नेगेटिव वन से मल्टीप्लाई करोगे, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो यहाँ क्या आ जाएगा, सीकेंट एक्स। अब ध्यान से देखो, जहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट किया था वही फिर क्रिएट हो गया, ठीक है। तो इसे हम क्या लेट कर लेंगे, I secant x tan x negative I plus integration of secant x, ठीक है। अब नेक्स्ट पेज पे करते हैं। अब ये नेगेटिव आई इधर आके क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, Secant x tan x. अब सीकेंट की integration हमारे पास log of secant x plus tan x plus c, i plus i two i secant x tan x plus log of secant x plus tan x. अब टू को इधर जाके डिवाइड कर दो तो हमारे पास क्या आ जाएगा, one by two secant x tan x plus one by two log of secant x plus tan x. अब कांस्टेंट है सी, वन बाई टू भी तो कांस्टेंट है, तो इसे हम सी लिख देंगे। तो ये था हमारा आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो एक बार इसे प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है, और स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्वेश्चन के। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आए हुए हैं। तो अब देखो, इसके लिए हमने चैप्टर में पढ़ा है e x f x plus f dash x. तो इसका आंसर हम क्या लिख देते हैं, e x f x plus c, क्योंकि एफ एक्स का डेरिवेटिव यहाँ पर है, ठीक है। तो हम ऐसे ही क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो क्रिएट करने के लिए यहाँ हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस वन है, यहाँ एक्स प्लस वन का स्क्वायर है, यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस वन है। तो क्या करेंगे हम, इसमें क्या करेंगे, वन सब्ट्रैक्ट कर देंगे और वन ऐड कर देंगे। या एक्स प्लस वन का स्क्वायर ई एक्स। अब एक्स स्क्वायर वन के नीचे एक्स प्लस वन का स्क्वायर अलग कर दो और वन प्लस वन टू, इसके नीचे एक्स प्लस वन का स्क्वायर अलग कर दो। अब यहाँ हम a square minus b square की आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे, x minus one, x plus one और एक्स प्लस वन का स्क्वायर। यहाँ हमारे पास टू एक्स प्लस वन का स्क्वायर ई एक्स डी एक्स। अब देखो ये स्क्वायर के साथ ये वैल्यू कैंसिल, हमारे पास क्या रह गया, एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन और plus two x plus one का स्क्वायर ई एक्स, ठीक है। अब देखना है ये इसका डेरिवेटिव बन रहा है या नहीं, तो डेरिवेटिव करके देख लेते हैं इसका डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो d upon d x, x minus one upon x plus one. अब जब हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्वोशेंट रूल अप्लाई होगा, तो x प्लस वन का स्क्वायर एक्स प्लस वन और x माइनस वन का derivative one negative, x minus one और x प्लस वन का डेरिवेटिव वन, तो ये हमारे पास आ गया x plus one negative x plus one ये दोनों कैंसिल, तो हमारे पास क्या आ गया टू। देखो बिल्कुल ये फंक्शन, इस फंक्शन का हमारे पास डेरिवेटिव यही बन रहा है, ठीक है, बन रहा है ना। तो हम ये करके दिखा देना आपने, तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या होगा, e x x minus one x plus one c. आप यहाँ शो भी कर सकते हो e x f x plus f dash x d x हमारे पास क्या होता है, e x f of x. आपने पहले डेरिवेटिव शो करके दिखा देना है और फिर ये थ्योरम लिख देनी है, तो ये आपका आंसर हो, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है, है सिंपल है लेकिन ट्राई जरूर करना आपने, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, integration, ये डेफिनेट इंटीग्रल क्या है, zero to pi by two sine cube x, denominator में sine cube x plus cos cube x. तो इसे हम क्या करेंगे, इसमें प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे, zero to a f of x d x किसके इक्वल होता है, zero to a f of a minus x d x, ठीक है। ये आप एग्जाम में शो कर सकते हो। तो zero to pi by two, यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, sine cube pi by two minus x, sine of cube pi by two minus x, cos of cube pi by two minus x, ठीक है। अब sine pi by two minus x हमारे पास किसके इक्वल होता है, कॉस ऑफ एक्स के। तो यहाँ आ जाएगा कॉस क्यूब ऑफ एक्स, यहाँ आ जाएगा कॉस क्यूब ऑफ एक्स, यहाँ आ जाएगा साइन क्यूब ऑफ एक्स, ठीक है। इसे हम इक्वेशन वन और इसे हम क्या लेट कर लेते हैं टू। अब ऐड वन एंड टू, अब दोनों को ऐड कर देंगे हम, ठीक है। जो अब दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, I plus I zero to pi by two sine of cube x sine of cube x plus cos of cube x plus zero से pi by two cos of cube x cos of cube x sine of cube x, ठीक है। अब दोनों में से i plus I two i, integration same है तो दोनों से बाहर निकाल लेते हैं, और एलसीएम भी सेम है तो हमारे पास क्या आ जाएगा, sine cube x cos cube x divide में sine cube x cos cube x, ये दोनों कैंसल, तो हमारे पास क्या बचा, ज़ीरो से पाई बाय टू वन। अब वन की integration हमारे पास क्या होती है, एक्स, ठीक है, तो अब हमारे पास क्या होगा, upper limit minus lower limit, तो pi by two minus zero, two इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो हमारे पास क्या आ गया, पाई बाय फोर। ठीक है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ठीक है, ध्यान से करो, प्रैक्टिस करो इस क्वेश्चन की। ठीक है, तो ये हमारे तीन क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number four, integration of cos of x plus a upon cos of x plus b. ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो ऊपर x प्लस ए है, नीचे x प्लस बी है, तो ऊपर भी हम क्या क्रिएट करेंगे, x प्लस बी। कैसे, b ऐड कर देंगे और b सब्ट्रैक्ट कर देंगे, और डिवाइड में cos of x plus b। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या आ गया, cos of x plus b और प्लस ए माइनस बी। ठीक है, और cos of x plus b। अब हमारे पास ये a हो गया, ये b हो गया, cos of a plus b की आइडेंटिटी हमारे पास क्या है, cos of a plus b की आइडेंटिटी है cos of a cos of b minus sine of a और साइन ऑफ बी। अब यही आइडेंटिटी यहाँ अप्लाई करेंगे हम, तो हमारे पास आ गया cos of x plus b cos of a minus b negative sine of x plus b sine of a minus b cos of x plus b। ठीक है, अब इनको अलग अलग कर दो, cos of x plus b cos of a minus b divide में cos of x plus b, ये अलग हो गया, sine of x plus b sine of a minus b divide में cos of x plus b। Clear. अब ये दोनों वैल्यू कैंसिल और हमारे पास क्या रह गया cos of a minus b integration of one d x, और यहाँ sine of a minus b constant है और साइन अपॉन कॉस हमारे पास क्या रह गया टेन एक्स प्लस बी। ठीक है, अब वन की integration हमारे पास क्या है एक्स, तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं x cos of a minus b, और टेन की integration हमारे पास क्या होती है minus log of cos x, तो यहाँ टेन की integration हमारे पास क्या हो जाएगी, यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा sine of a minus b और log of cos of x plus b। तो ये है हमारा आंसर क्वेश्चन नंबर फोर्थ का। ठीक है, ऐसे कोई भी वो क्वेश्चन हो सकता है, डिवाइड में साइन हो सकता है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। बिल्कुल ऐसे ही करना जो भी क्वेश्चन आएगा। तो इसकी एक बार प्रैक्टिस कर लो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास root of tan x plus root of cot x. तो पहले हम क्या करेंगे, इनको साइन कॉस में कन्वर्ट कर देंगे। और ये क्वेश्चन 2013, 14 और 15 में ऑलरेडी एग्जाम में आया हुआ है। तो इसे हम क्या करेंगे, root of sine x root of cos x plus root of cos x और रूट ऑफ साइन एक्स। अब इसका एलसीएम यूज़ करेंगे तो ये रूट इसके साथ मल्टीप्लाई, तो यहाँ क्या हो जाएगा, रूट ऑफ साइन एक्स का square plus root of cos x का स्क्वायर और डिवाइड में आ जाएगा root of sine x into root of cos x. कोई प्रॉब्लम? अब स्क्वायर के साथ रूट कैंसिल, स्क्वायर के साथ रूट कैंसिल, तो हमारे पास क्या आ गया, sine of x plus cos of x divide में sine x into cos x, ठीक है। तो अब हम इसे एक दो तरीके से कर सकते हैं अलग अलग, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, रूट टू के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे और रूट टू के साथ डिवाइड कर देंगे। तो ये आ गया हमारे पास root of two sine of x cos of x, और ये किसकी आइडेंटिटी बन गई, two sine x cos x किसकी आइडेंटिटी होती है, साइन टू एक्स की, ठीक है। अब इसे बिल्कुल इजी तरीका तो ये है, आप क्या करो, ये साइन प्लस कॉस किसका डेरिवेटिव है, ये साइन प्लस कॉस किसका डेरिवेटिव है, ये डेरिवेटिव है हमारे पास sine x minus cos x का, तो इसी को टी पुट कर दो, ठीक है। तो साइन का डेरिवेटिव हमारे पास कॉस, नेगेटिव कॉस का साइन, डिफ्रेंशिएट कर दिया with respect to x differentiate, तो ये हमारे पास आ गया डी एक्स डी टी। अब जिसको टी पुट किया उसका कर दो squaring both side, squaring both side on equation one, तो ये हमारे पास आ गया sine of x minus cos of x का square equal to t square, a square plus b square minus two sine x cos of x equal to t square. तो sine square plus cos square one हो गया, ये क्या साइन टू टी और टी स्क्वायर, और साइन टू टी की वैल्यू क्या आ गई, one minus t square sine of two t. अब सभी वैल्यू को यहाँ फिल कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, इसे हम इक्वेशन ए कह देते हैं।
From a root of two. अब cos x plus sine x d x इस किसमें कन्वर्ट हो गया, डी टी में, और हमारे पास यहाँ क्या आ गया वन माइनस टी स्क्वेयर। तो a square minus x square की आइडेंटिटी हमारे पास क्या है, साइन इनवर्स ऑफ टी। ठीक है, अब टी की वैल्यू फिल कर दो। टी की वैल्यू क्या है हमारे पास, sine x minus cos x. ये रहा हमारा आंसर। ठीक है, बहुत ध्यान से करना है ये क्वेश्चन। ठीक है, एग्जाम में तीन बार आ चुका है। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास integration of five x plus three और डिनोमिनेटर में है root of x square plus four x plus ten. जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो न्यूमिनेटर को हमने क्या पुट करना है, ये हमने पढ़ा है एनसीईआरटी में, न्यूमिनेटर को क्या पुट कर देना है, a differentiation of denominator plus b. ठीक है, तो फाइव एक्स प्लस थ्री, तो इसका differentiate two x plus four plus b. ठीक है, अब हमने कोफिशिएंट कंपेयर करके ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो यहाँ कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है फाइव और यहाँ कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है टू ए, तो ए की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई फाइव बाय टू। ठीक है, और कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म हमारे पास क्या है three four a plus b. अब ए की वैल्यू तो हमारे पास फाइव बाय टू है, तो यहाँ फिल कर देते हैं, ये इसके साथ कैंसिल, तो थ्री टेन प्लस बी, तो ये बी की वैल्यू क्या आ गई थ्री माइनस टेन, बी की वैल्यू क्या आ गई नेगेटिव सेवन। अब ए की वैल्यू भी आ गई और बी की वैल्यू भी आ गई, तो हमारे पास फाइव एक्स प्लस थ्री की वैल्यू क्या आ गई five by two, two x plus four और नेगेटिव सेवन। अब इस वैल्यू को हम यहाँ फिल कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा five by two, two x plus four negative seven और root of x square plus x square four x plus ten. अब इनको अलग अलग कर देते हैं, five by two, two x plus four, x square plus four x plus ten और negative seven x square plus four x plus ten. ठीक है, अब इनको सॉल्व करते हैं, इसे I one बोल देते हैं और इसे आई टू। पहले इसको सॉल्व करेंगे, फिर इसको, फिर दोनों को फिल कर देंगे।
अब इसको हम क्या करेंगे, five by two, two x plus four x square. अब देखो डिनोमिनेटर में, ये डिनोमिनेटर में फंक्शन है उसका डेरिवेटिव है, तो x square plus four x plus ten को टी फिल कर दो और differentiate with respect to x, two x four d x d t. तो आई वन हमारे पास क्या आ गया, five by two d t root of t, ठीक है। तो आई वन आ गया हमारे पास फाइव बाई टू, ये क्या आ गया टी की power negative one by two. अब इसकी integration, तो वन ऐड कर दो, one by two, one by two, two के साथ टू कैंसल, तो यहाँ टी की वैल्यू फिल कर दो। टी की वैल्यू क्या है हमारे पास, x square plus four x plus ten, ठीक है। ये था हमारे पास आई वन का आंसर। अब आई टू सॉल्व करते हैं। आई टू हमारे पास क्या है, seven one upon root of x square four x plus ten. अब कंप्लीट स्क्वायर मेथड लगाना है जो टेंथ में आपने सीखा था। तो कंप्लीट स्क्वायर मेथड कैसे लगाते हैं, एक्स का कोफिशिएंट क्या है फोर, फोर को टू के साथ डिवाइड किया टू, ठीक है। तो टू का स्क्वायर ऐड कर दो, टू का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर दो, तो ये आपके पास क्या बन गया, x प्लस टू का स्क्वायर और टेन माइनस फोर सिक्स बन गया, x प्लस टू का स्क्वायर और टेन माइनस फोर सिक्स। तो आई टू हमारे पास आ गया root of x plus two का स्क्वायर और सिक्स को हम लिख सकते हैं रूट ऑफ सिक्स का स्क्वायर, और यहाँ हमारे पास आइडेंटिटी लगेगी root of x square plus a square की। तो इसकी आइडेंटिटी हमारे पास क्या है, log of x plus root of x plus two का स्क्वायर और रूट ऑफ सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। इसे सी टू बोल देते थे, सी वन बोल देते हैं। तो हमारे पास आई टू आ गया seven of log x plus two. अब इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो a square plus b square plus two a b और रूट सिक्स का स्क्वायर सिक्स। तो ये आ गया seven log x plus two और ये आ गया x square plus four x plus ten. तो ये था हमारा आई टू का आंसर और ये था हमारा आई वन का। अब इक्वेशन वन कहाँ फिल करेंगे, ठीक है, अब यहाँ दोनों के आंसर फिल कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास फाइनल आंसर है five root of x square plus four x plus ten, ठीक है। और इसके मिडल में कौन सा साइन था, नेगेटिव का, तो negative seven log x plus two plus root of x square plus four x plus ten. तो ये है हमारा आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, ध्यान से करना आपने। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पर।
क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास है integration of mod of x minus one, mod of x minus two और मॉड ऑफ एक्स माइनस फोर, और लिमिट दी हुई है, डेफिनेट इंटीग्रल का क्वेश्चन है वन से फोर। तो इसके सॉल्व करने से के कई वे हैं, तो हम सबसे ईजीएस्ट वे से करेंगे। सबसे पहले आपको मॉड फंक्शन के बारे में मालूम होना चाहिए। मॉड फंक्शन क्या होता है, अगर x ग्रेटर देन, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो है, ठीक है, तो यहाँ हमारे पास पॉजिटिव x, अगर x लेस देन ज़ीरो है तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नेगेटिव x, ठीक है। तो इस वे से हमने सॉल्व करना है। पहले तो क्या करेंगे, सभी क्वेश्चन को अलग अलग कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो x माइनस वन है, ठीक है, mod of x minus one, तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, x minus one if x is greater than equal to one और x minus one negative if x is less than one, ठीक है। इसी तरह mod of x minus two, x minus two if x is greater than equal to two और negative x minus two if x is less than two, ठीक है। Similar x minus four if x is greater than equal to four और negative x is less than four, ठीक है। तो हमने क्या करना है, देखो ये हमारे पास क्या है, mod of x minus one है, ठीक है। और यहाँ लिमिट हमारे साथ क्वेश्चन स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, वन से हो रहा है, तो वन से नीचे तो जाना ही नहीं, तो यहाँ तो पॉजिटिव ही वन नहीं रहेगा, पॉजिटिव मॉड एक्स ही रहेगा। तो यहाँ हम क्या करें, मॉड ब्रेक करेंगे, तो यहाँ हमारे पास x minus x minus one ही रह जाएगा, ठीक है। जैसे वन से फोर है, ये ब्रेक होगा, कहाँ पर ब्रेक होगा, टू पर, तो यहाँ वन से लेकर टू तक तो ये नेगेटिव और प्लस टू से लेकर फोर तक ये पॉजिटिव। और सिमिलर यहाँ हमारे पास वन से लेकर फोर तक क्या आ जाएगा, नेगेटिव, क्योंकि फोर से ग्रेटर देन तो जाना ही नहीं, लिमिट ही हमारे पास फोर तक है, ठीक है। तो इसे सॉल्व करते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो हमारे पास है वन से लेकर फोर एक्स माइनस वन, अब इस नेगेटिव को अंदर एडजस्ट कर दीजिए, तो यहाँ टू पॉजिटिव हो जाएगा, एक्स नेगेटिव, यहाँ टू से लेकर फोर यहाँ भी नेगेटिव को अंदर एडजस्ट कर दो तो क्या रह जाएगा फोर माइनस एक्स। अब बस इनकी integration कर दो और upper limit minus lower limit, तो x की integration x square by two, one की integration x, limits one से फोर। यहाँ टू की integration टू एक्स और x की x square by two, one से टू, फिर x की integration x square by two, two की integration टू एक्स, टू से फोर, और फोर की integration फोर एक्स और x की x square by two, one से फोर। ठीक है, अब upper limit minus lower limit, पहले इसको फोर का स्क्वायर या फोर फिल कर दो, फोर का square sixteen by two minus four, one put कर दो वन बाय टू माइनस वन, ये फर्स्ट पोर्शन हो गया। अब second, two into two four, two का स्क्वायर फोर बाय टू, अब वन पुट कर दो टू इंटू वन टू, अब वन पुट करो वन बाय टू। ठीक है, अब नेक्स्ट यहाँ फोर पुट कर दो, फोर का square sixteen by two, four into two eight, two put कर दो, टू का square four by two, two into two four. अब last four in four put कर दो, फोर इंटू फोर सिक्सटीन और फोर का square sixteen by two, one put कर दो four minus one by two. बस अब इसको सॉल्व कर दीजिए, तो सिक्सटीन बाई टू एट, तो यहाँ एट माइनस फोर और यहाँ हमारे पास टू एलसीएम आ गया, one minus two by two, यहाँ कैंसल टू तो फोर माइनस टू, यहाँ टू एलसीएम आ गया फोर माइनस वन बाय टू, यहाँ sixteen by two eight minus eight, यहाँ four by two two, two minus four और सिक्सटीन माइनस एट, यहाँ रह गया टू एलसीएम आ गया four into two eight minus one by two. ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं, एट माइनस फोर फोर, या one minus two minus one by two तो क्या आ जाएगा प्लस वन बाय टू, या फोर माइनस टू टू, या four minus one three by two तो यहाँ आ जाएगा नेगेटिव थ्री बाय टू, या एट माइनस एट ज़ीरो और टू माइनस फोर माइनस टू तो यह क्या हो जाएगा plus two, sixteen minus eight eight और एट माइनस वन सेवन तो यहाँ क्या आ जाएगा नेगेटिव सेवन बाई टू। ठीक है, अब इनको सॉल्व करते हैं, फोर फोर और टू सिक्स, सिक्स और टू एट, एट और एट सिक्सटीन, और यहाँ one by two minus three by two और माइनस सेवन बाई टू, तो वैल्यू क्या आ गई हमारे पास one minus three minus seven divide by two.
तो सेवन माइनस थ्री और माइनस सेवन माइनस टेन, और टेन में से नेगेटिव वन में प्लस किया तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नेगेटिव नाइन बाई टू। तो sixteen into two thirty two minus nine by two, thirty two minus nine हमारे पास क्या होता है, ट्वेंटी थ्री बाई टू। यही हमारा आंसर है, ठीक है। बहुत ध्यान से करना है, एक भी प्लस माइनस की गलती होगी तो ये आपका आंसर गलत हो जाएगा। बहुत ध्यान से करना है ये क्वेश्चन, ठीक है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। Question number eight, integration of limit zero to pi x tan x secant x plus tan x. तो इसे भी हम क्या करेंगे, साइन कॉस में कन्वर्ट कर लेते हैं पहले। X sine x by cos x, secant one by cos, tan sine by cos. तो ये हमारे पास क्या आ गया, zero to pi x sine x cos x one plus sine x divide में कॉस एक्स, ये कॉस कॉस कैंसल, तो हमारे पास आई आ गया zero to pi x sine x one plus sine x. अगर यहाँ हमारे पास एक्स ना होता तो क्वेश्चन बिल्कुल इजी था। तो इसमें कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, जो सबसे कॉमन प्रॉपर्टी है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन में यूज़ होती है, वो क्या प्रॉपर्टी है, ये वाली। I think fourth property है एनसीईआरटी में, ये प्रॉपर्टी यूज़ होगी, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी से इसे हम इक्वेशन वन बोल देते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग हमारे पास क्या आ जाएगा, x की वैल्यू पाई माइनस एक्स, यहाँ भी पाई माइनस एक्स और यहाँ भी पाई माइनस एक्स, ठीक है। और sine of pi minus x कौन से क्वाड्रेंट में है, सेकंड में। सेकंड में साइन हमारे पास क्या होता है, पॉजिटिव, तो यहाँ क्या आ जाएगा, sine x one plus sine x. अब इक्वेशन वन और टू को क्या कर देंगे, ऐड। तो ऐड करेंगे वन और टू को, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, I plus I zero to pi x sine x one plus sine x और zero to pi pi minus x sine of x one plus sine x. अब i plus i two i, दोनों की लिमिट सेम है ज़ीरो टू पाई, तो हमारे पास x sine x pi sine x minus x sine x divide में वन प्लस साइन एक्स।
तो ये दोनों वैल्यू कैंसिल, तो हमारे पास आ गया two I zero to pi pi sine x one plus sine x. देखो x यहाँ से रिमूव हो गया, अब क्वेश्चन इजी है। तो पाई कांस्टेंट है, कांस्टेंट को बाहर निकाल देते हैं, zero to pi sine x one plus sine x, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, वन ऐड कर देंगे और वन सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ गया, pi zero to pi one plus sine x upon one plus sine x. ये हमारे पास अलग क्वेश्चन हो गया, और ज़ीरो से pi one upon one plus sine x, ये हमारे पास एक अलग क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब ये one plus sine one plus sine cancel, तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, pi zero to pi one d x, और यहाँ ज़ीरो से pi one upon one plus sine x, इसे हम रैशनलाइज कर देते हैं, one minus sine upon one minus sine, तो ये आ गया टू आई पाई, वन की integration एक्स, लिमिट ज़ीरो से पाई, यहाँ हमारे पास ज़ीरो से pi one minus sine x, a plus b a minus b, तो a square minus b square, ठीक है। और ये टू इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो पाई बाय टू, और यहाँ upper limit minus lower limit pi minus zero, और यहाँ हमारे पास आ जाएगा one minus sine x, one minus sine square is cos square x, तो पाई बाय टू पाई, यहाँ हमारे पास वन के डिवाइड में कॉस स्क्वायर अलग और साइन के डिवाइड में कॉस स्क्वायर अलग, तो ये आ गया हमारे पास pi by two pi one by cos square is secant square, sine by cos tan और वन बाय कॉस सीकेंट, ठीक है। तो यहाँ I pi by two pi, अब सीकेंट स्क्वायर की integration tan of x, secant x into tan x की integration secant of x, limit zero से पाई। नेक्स्ट पेज पे करते हैं। अब यहाँ हमारे पास pi by two pi, upper limit minus lower limit, tan of pi minus secant of pi minus tan of zero minus secant of zero, pi by two pi, tan pi हमारे पास क्या होता है ज़ीरो, और सीकेंट पाई हमारे पास क्या होता है नेगेटिव वन, ठीक है। और tan ज़ीरो क्या होता है ज़ीरो, सीकेंट ऑफ ज़ीरो क्या होता है हमारे पास वन।
तो ये pi by two pi negative, ये हमारे पास नेगेटिव नेगेटिव क्या हो गया पॉजिटिव, ये भी नेगेटिव नेगेटिव क्या हो गया पॉजिटिव। तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या आया है, pi by two pi minus two, ये हमारा आंसर है क्वेश्चन नंबर एट का। ठीक है, बिल्कुल ध्यान से एक बार प्रैक्टिस करो इन क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन important question, लेकिन सबसे इजी क्वेश्चन, टू मार्क्स का क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। तो कैसे करना है आपने, कांस्टेंट बाहर कॉस ऑफ एक्स डिवाइड में साइन स्क्वायर ऑफ एक्स, तो कॉस बाय साइन हमारे पास क्या आ गया कॉट एक्स, ठीक है, और वन बाय साइन हमारे पास क्या आ गया कोसिकेंट एक्स। ठीक है, अब cosecant x into cot x की integration हमारे पास क्या होती है नेगेटिव कोसिकेंट एक्स। देखो क्वेश्चन खत्म। देखो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम में आया हुआ है। ठीक है, ऐसा नहीं कि सभी मुश्किल क्वेश्चन आएंगे, इजी क्वेश्चन भी आते हैं। ठीक है, तो चलते हैं हमारा लास्ट क्वेश्चन आज का टेंथ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास integration of two cos x और डिनोमिनेटर में one minus x sine x और one plus sine square x. ये क्वेश्चन हमारे पास पार्शियल फ्रैक्शन का क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान से करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, साइन एक्स को टी पुट कर देंगे, तो साइन का derivative cos of x d x d t, तो हमारे पास कॉस एक्स डी एक्स इसमें कन्वर्ट हो गया डी टी में, और नीचे वन माइनस टी और वन प्लस टी स्क्वायर। ठीक है, वन माइनस टी और वन प्लस टी स्क्वायर आ गया। तो अब हम इसे पुट करेंगे वन माइनस टी और वन प्लस टी स्क्वायर को ए में वन माइनस टी, और ये क्वाड्रेटिक है तो बी टी प्लस सी, यहाँ क्या आ जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर। ठीक है, अब इसका LCM two one minus t one plus t square a one plus t square और b t plus c one minus t divide में हमारे पास वन माइनस टी और वन प्लस टी, ये दोनों वैल्यू कैंसिल, तो हमारे पास क्या इक्वेशन बन गई two a one plus t square और b t plus c one minus t. ठीक है, तो इसे हम बोल देते हैं इक्वेशन नंबर वन। और सबसे पहले हम टी की वैल्यू वन पुट करते हैं, वो कैसे, वन माइनस टी को इक्वल टू जीरो रखो तो टी की वैल्यू वन, तो हम क्या करेंगे put t equal to one, तो यहाँ क्या आ जाएगा टू, यहाँ फिल करेंगे वन प्लस वन, ये ज़ीरो हो जाएगा, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी टू बाई टू, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास वन। ठीक है, अब क्या करेंगे, फिर इस इक्वेशन को लिखेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे two a a t square B t minus b t square plus c minus c t. ठीक है, अब सबसे पहले कॉफिशिएंट ऑफ टी स्क्वायर, अब यहाँ तो टी स्क्वायर है नहीं, ज़ीरो ए माइनस बी, अब ए की वैल्यू वन है तो बी की वैल्यू भी क्या आ गई वन। अब कॉफिशिएंट ऑफ टी, तो ये ज़ीरो, यहाँ हमारे पास बी, यहाँ हमारे पास माइनस सी, बी वन है तो सी की वैल्यू भी हमारे पास क्या आ गई वन। अब ए की वैल्यू भी हमारे पास वन है और बी की भी वन है और सी भी की भी वन है। ठीक है, तो हमारे पास two upon one minus t और वन प्लस टी स्क्वायर क्या आ गया, क्या लेट किया था हमने ए वन माइनस टी और b t plus c one plus t square. अब यहाँ ए बी सी की वैल्यू फिल कर देते हैं, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू वन और सी की वन, तो ये हमारे पास आ गई। ठीक है, अब इस इक्वेशन को integration करते हैं। ठीक है, अब इसकी integration करनी थी हमने विद रिस्पेक्ट टू टी, तो इसकी भी हमारे पास क्या आ गई विद रिस्पेक्ट टू टी। ठीक है, तो हमारे पास क्या बन गया, integration of one minus t d t plus t plus one one plus t square d t. ठीक है, अब इनको अलग अलग कर देते हैं। अब इसको हम one upon one minus t और यहाँ t upon one plus t square और यहाँ one upon one plus t square. ठीक है, अब इसकी integration करेंगे तो यहाँ क्या करते हैं, इजी कर लेते हैं, टू के साथ डिवाइड, टू के साथ मल्टीप्लाई, क्योंकि अगर डिनोमिनेटर में फंक्शन और ऊपर उसका डेरिवेटिव हो तो लॉग में लिख सकते हैं। और यहाँ इसकी integration क्या होगी, log of one minus t, minus t का डेरिवेटिव नेगेटिव वन, यहाँ डिनोमिनेटर उसके ऊपर फंक्शन है तो हमारे पास क्या आ जाएगा log of one plus t square, और यहाँ a square plus x square की identity one upon a tan inverse t upon a. अब जहाँ जहाँ टी है, टी हमने क्या पुट किया था साइन एक्स, तो साइन फिल कर दीजिए, तो minus log one minus sine x one by two log one plus sine square x और plus tan inverse of sine of x. तो ये था हमारा आंसर क्वेश्चन नंबर टेन का। तो यहाँ हमारा पार्ट वन कंप्लीट होता है top ten question of integration के। नेक्स्ट पार्ट में और क्वेश्चन लेके आएंगे, ठीक है, सब क्वेश्चन PYQ होंगे, ठीक है। Thanks for watching and subscribe the channel and share with your friends.